परदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की परिक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त करने वाली सुबोध जोशी के जीला पंचायती राच ओफिसर बनने पर हरियाना के परिवेहन एवं खनन मंत्री मूलचन शर्मा ने प्रसंता जाहिर की है उन्होंने फरीदाबाद के सेक्टर साथ डी निवासी बीपी जोशी को उनकी पुत्री के स्लेक्षन होने पर उनके घर पर जाकर बदाई दी मंत्री ने जीला पंचायती राज ओफिसर के पत पर चैनित हुई कुमारी सुबो जोशी की शोल भेट कर बधाई दी है और उनके सुनहरे भविशे की भी काम ना की इस मोके पर परिवेहन मंत्री मूलचन शर्मा ने कहा कि सरकार का बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नार मिकारी बनी है यह देखकर उन्हें काफी खुशी और गर्व महसूस हो रहा है वही सरकार में जीला पंचायती राज ओफिसर चुनी गई सुबो जोशी का कहना है कि उत्रपरदेश पब्लिक सर्विस कमीशन में प्रथम रेंक का हासिल करने की कामियाबी के पीछे उनके मात मेरा नाम बुद्धी प्रगाश जोशी है लोग मुझे बीपी जोशी के नाम से जानते हैं आज खुसी है आपके घर में रजल्ट आए था प्यस्सी का बेटी का सेलेक्शन हुआ है क्या कहना आपका मुझे ये जो कूशल पूछते है मुझे जब भी लड़क्यों का चाहिए वह बेरी लड़की हो और चाहिए कोई बी लड़किया हो जी इनको मैं पेपर में बढ़ता हूं किसल Lड़की ने ये किया इस टे ये किया इक ए इस रुद बं ली है मेरे को उनकी सकल है मीरी सर्द और सुबोत मुझे दर्जराती है, मेरी लिए कोई कुशी नहीं, वो लड़की जब बनती हैं, तब मुझे कुशी होती हैं, और आज दि क millennials नहीं है, तो भी मुझे कुशी है स्कूर। क्या नाम है आपका? सुबोत जोशी, सुमझे आपका सेलेक्शन कौन सी कोस्ट के लिए हुआ है कौन सी रैंक आई है दिस्टिक पंजायत राजोंग सर रैंक वन उत्रपदेश PCS 2020 तो क्या अनुबब कर रहे हैं आप मंदरी जी भी पहुंचे हैं क्या कहना आपका मैं यही कहना चाहूंगी कि हमारे फरीदवा डिस्टिक के अंदर अंकल ने बहुत जादा लड़कियों की वूमें इंपावर्मेंट के लिए बढ़ावा दिया है बेटी पचाव बेटी जैसी स्कीम्स भी आई है और हमारी हर्याना सरकार काफी अच्छा करें सेक्स रेशो को जो हमारे हम पर बहुत जादा है उसको डिक्रीस करने का प्रयास करें और काफी हद तक हम लोगों ने ये किया भी है और आज हर्याना सरकार ने इतना काम कर दिया है कि मुझे लगता है कि जो बच्चे यहां से यूपी में जा रहे हैं तो वो भी सेम काम वहां पर करेंगे और वहां पर भी जो कमिया होगी उनको दूर करेंगे लेकिन मैं ये कहना चाहूंगी कि आज भी हम बूमेन एंपावर्मेंट की बात करते हैं मुझे लगता है कि एक समय ऐसा है जो शायद हमारे मिनिस्टर साहब ने भी ये सपना देखा होगा कि बूमेन एंपावर्मेंट की जगह जैसे अंकल का कहना है कि भूमेन लेड डेफ्लेप्रेंट होना चाहिए और इसके लिए यह हमारी स्रकार भी प्रयास करें और अगर यह चीज हो जाती है और जो हमारा पूरे देश का सपना है देश गोल का जो जैंडर उक्वालर्टी का उसको हम्हों बहुत मैं यही कहना चाहूंगी कि आप फेलियर से बहुत कुछ सीखते हैं जैसे मैंने पेशन सीखा, डेडिकेशन सीखा, यह मैंने अपनी मदर से सीखा है बेसिकली और अनेस्टी इंटीग्रेटी मैंने अपने फादर से सीखी है और समाज के लिए काम करना, वो मैंने अंकल से सीखा है, तो ये सब चीजें होती हैं, जो आप अपने आसपास के सराउंडिंग से देखते हैं, तो ये सब मुझे सीखने को मिला है, और मैं चाहूंगी कि फुल रिस्पॉंसिबिल्टी के साथ आगे इसी चीज़ को आगे जिनल मोदी जी ने जो बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ का जो विहान का नारा था, और जो पानीपस स्रुगात मनोला जी के नेतर्म होई थी, और ने इस बेटी का नारा पानीपत की इस भूमी से दिया था, और जिसके सफल साका, जहां पे बेटियों का और जो लड़को का जो बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ के जबनाने को, जो बिटिया ने साकार करा, मैं भाई जोसी जी को बदाई दूँआ, मेरे मित्र हैं, पार्टी किसी महसकता को याद में, पर में अच्छे मित्र की परिवाश्या के, के रूप में कहुँआ की ज पर्देश में जो सेलेक्शन हुआ है, मैं इस बात की बदाई इस परिवाद को माता पिता को बदाई दूँआ, कि जिनों ने पने बच्छों को पढ़ाई में, होसले को बननी रखा, और बेटीों को पढ़ाने का योगदान दिया, और बेटी पढ़के जो अफसर बनी है, इनको बहुत बदाई, बहुत मारत, आने वाले समय में बेटियों का रास्ता और मिलेगा, और इस तरह से परिवाद से साथ बच्छों का सेलेक्शन हुआ है, और मेरे बननन से पहली बेटी है, जो बेटी का सेलेक्शन हुआ है, मैं इसके लिए बहुत बदाई, बहुत ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आप के लिए लेकर आए हैं खास मौका वो भी हर्याना सरकार की अफॉर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ जिसके तहट आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की फ्री पार्किंग, EDC, IDC फ्री, क कोई hidden charges भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर book करें